नमस्कार दोस्तों और स्वागत है आप सभी लोगों का SpoCombat पे। इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं Indian Football Team के बारे में और मैं आपको बताऊंगा कि Indian Football Team पार्टिसिपेट करने जा रही है Asian Games 2022 में आफ्टर 2014 Asian Games. और मैं आपको बताऊंगी क्या इंपॉर्टेंस है इस टूर्नामेंट का और हमें क्यों पार्टिसिपेट करना चाहिए, क्या रूल्स होंगे और क्या फॉर्मेट होगा टूर्नामेंट का। और साथ में अपने दूसरे पार्ट में मैं आपको बताऊंगा कि जो AFC Asian Cup 2023 के क्वालिफिकेशंस होने वाले हैं, यानी कि थर्ड राउंड और फाइनल राउंड क्वालिफिकेशंस होने वाले हैं, उसका जो ड्रॉ है वो कब निकाला जाएगा और जो लेटेस्ट अपडेट्स आए हैं उसको लेके, जो कि बहुत ही अच्छा अपडेट है। शायद मैं उस अपडेट को लेके लेट हूँ, लेकिन उसके लिए माफ़ी मांगना चाहूँगा, लेकिन मैं आपको उस वी-, इस वीडियो में उस अपडेट के बारे में बताऊंगा। तो स्टार्ट करते वीडियो, लेकिन उससे पहले मैं आप लोग सभी लोग से कहना चाहूँगा कि जिन्होंने भी सब्सक्राइब नहीं किया SpoCombat को, वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो। आपको यहाँ पे Indian Football से रिलेटेड सारे अपडेट्स मिलते रहते हैं और साथ में हमारे इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो करो जहाँ पे हम क्विक अपडेट्स डालते रहते हैं। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को, और वीडियो के साथ साथ आप कमेंट करके बताना कि आपके क्या क्या क्वेश्चंस हैं, मैं ज़रूर कोशिश करूंगा कि आपके सारे आंसर्स दूं। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों वीडियो को। अगर हम बात करें Asian Games की, तो Asian Games में फुटबॉल टूर्नामेंट होते हैं, हम सभी जानते हैं। बेसिकली ये एक अंडर 23, अ, टूर्नामेंट होता है। 2002 से इसे एक अंडर 23 टूर्नामेंट बना दिया गया, लेकिन तीन सीनियर प्लेयर्स अलाउड होते हैं इस टूर्नामेंट में, यानी कि 23 साल से ज़्यादा के जो प्लेयर्स हैं वो तीन ऐसे प्लेयर्स होते हैं जो कि खेल सकते हैं इस टूर्नामेंट में। एक ओलंपिक जैसा कुछ रूल है और 2002 के बाद इसे एक अंडर 23 टूर्नामेंट बना दिया गया है और अभी भी तीन सीनियर प्लेयर्स ज्वाइन कर सकते हैं उस टीम को। अगर हम बात करें India की Asian Games में अभी तक के रिकॉर्ड्स की, तो अगर इतिहास की बात करें तो इतिहास बहुत ही सुनहरा रहा है भारतीय फुटबॉल टीम का, जहां पे उन्होंने दो gold medals जीते हैं और साथ में ही एक bronze मेडल भी जीता है। अगर हम बात करें अपने लास्ट मेडल की, तो वो आया था 1970 में, जो कि एक bronze मेडल था, और 1962 में हमने हराया था साउथ कोरिया को और हम जीते थे यहाँ पे Asian Games में गोल्ड मेडल। साउथ कोरिया वही टीम है जो कि पिछले बार, पिछले दो बार से चैंपियन है, यानी कि 2014 और 2018 के जो Asian Games हुए हैं उसमें गोल्ड मेडलिस्ट है साउथ कोरिया, जिसको हमने दो उन्नीस सौ बासठ में हराया था। और आज देखिए हमारी क्या हालत है और साउथ कोरिया कहाँ पहुँच चुका है। अगर हम बात करें और बैक रिकॉर्ड की, जो सबसे पहला Asian Games हुआ था उसमें भी भारतीय टीम ने ही गोल्ड मेडल जीता था, उसमें हमने ईरान को हरा के गोल्ड मेडल जीता था। तो बहुत ही सुनहरा इतिहास रहा है India का Asian Games में, लेकिन हम उसे कंटिन्यू नहीं कर पाए। और लेकिन अब कोशिश रहेगी कि उस सुनहरे इतिहास को वापस लाया जाए अपने नए जनरेशन के साथ। अगर हम बात करें इस टूर्नामेंट की, तो मेरे हिसाब से एक बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी होगा, क्योंकि जो मैचेस हैं वो चाइना में होंगे और अंडर 23 के ही एशियन टीम्स खेलेंगी। ऑन एन एवरेज 25 टू 26 टीम पार्टिसिपेट करती है इस टूर्नामेंट में। कुछ क्राइटेरियाज होते हैं, लेकिन ऑलमोस्ट सभी टीम जो कि, लाइक खेलना चाहते हैं, वो अगर अपना कंटिंजेंट भेजते हैं टूर्नामेंट में तो वो टीम खेल सकती है। इसलिए 25 टू 26 टीम्स इस टूर्नामेंट में खेलती है। और अगर हम बात करें कि क्या लाभदायक होगा भारतीय फुटबॉल टीम के लिए तो अगर मैं बताऊँ तो जो कि बेसिकली हमारे मोस्ट ऑफ द प्लेयर्स ऐसे हैं जो पाँच से छः ऐसे प्लेयर्स हैं जो कि रेगुलर टीम का हिस्सा हो सकते हैं और वो अभी अंडर ट्वेंटी थ्री एज के अंदर हैं। तो वो सारे प्लेयर्स के लिए बहुत ही अच्छा अवसर होगा, क्योंकि जो बाकी जो टीमें होंगी इस टूर्नामेंट में जो कि A F C Asian cup twenty twenty three में खेल रही होंगी और उनके कुछ ऐसे यंगस्टर्स होंगे जो कि इस टूर्नामेंट में खेल रहे हैं और साथ में भी A F C twenty twenty three Asian cup में भी खेलेंगे, तो उनके साथ खेलने की अपॉर्चुनिटी मिलेगी भारतीय फुटबॉल टीम के प्लेयर्स को, एक यंग जनरेशन के प्लेयर्स को और साथ में तीन सीनियर प्लेयर्स को। और हमें पता चलेगा कि हम कहाँ पे हैं और क्या तैयारियाँ हैं हमारी A F C Asian cup twenty twenty three लोग को लेकर। और साथ में अगर लॉन्ग टर्म गोल देखें तो twenty twenty six FIFA world cup और twenty twenty thirty FIFA world cup को लेके हमारी क्या तैयारियाँ हैं और किस तरीके से हमें अपना ट्रैक बनाना पड़ेगा ताकि इन टूर्नामेंट्स में भी हम क्वालिफाई करें। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट टूर्नामेंट होगा, ये देखने वाली बात होगी कौन से तीन सीनियर प्लेयर्स के साथ जाएंगे। हालांकि अगर अंडर ट्वेंटी थ्री प्लेयर्स की बात करें तो एक तरीके से कुछ सेट ऑफ प्लेयर्स हैं जो कि लेके भारतीय फुटबॉल टीम जा सकती है, जिनके बारे में हम बात करेंगे जब ये टूर्नामेंट जो है वो सितंबर के महीने में जब स्टार्ट होगा, यानी कि एशियन कप्स जब फिफ्टीन सितंबर के आसपास से स्टार्ट होने वाले हैं 2022 में, तब से टूर्नामेंट स्टार्ट होगा और टिल the end चलेगा। तो हम उम्मीद करेंगे कि भारतीय फुटबॉल टीम को ज़्यादा से ज़्यादा मैचेस मिले और अच्छे टीमों से खेलें, ताकि हमारे यंग प्लेयर्स हैं और साथ में जो तीन सीनियर प्लेयर्स हैं वो काफ़ी एक्सपीरियंस गेन कर पाएँ। तो ये एक अच्छी बात है। 2018 में हमने अपना कंटिंजेंट नहीं भेजा था, ये एक बहुत ही बुरी बात है जिसके ऊपर थोड़ा बहुत बवाल भी हुआ था। लेकिन 2017 में हमने तुरंत यहाँ पे under 17 FIFA world cup host किया था, तो कुछ रिलेटेड स्टफ्स थे उससे, इसलिए कुछ वहाँ पे गड़बड़ी हुई थी। लेकिन 2022 में हम जा रहे हैं Asian Games खेलने, तो ये एक अच्छी बात है। अगर हम बात करें अभी इंडिया की करंट रैंकिंग एशिया में, तो इंडिया सेवेंथ रैंकिंग पे है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। अगर हम स्टार्ट करें दोस्तों अपने दूसरे टॉपिक के ऊपर जो कि है A F C Asian Cup qualifiers, तो मैं आपको बता देना चाहूँगा जो A F C Asian Cup qualifiers के थर्ड राउंड होने वाले हैं वो होने वाले हैं आठ जून से लेकर पंद्रह जून तक। और उसके लिए जो ग्रुप डिवाइडेड होने हैं वो अभी नहीं हुए हैं, वो चौबीस तारीख को यानी कि कल ये जो ग्रुप्स बटेंगे वो कल बटेंगे, यानी कि जो पॉट्स हैं, चार पॉट हैं, pot one, pot two, pot three, pot four, इससे ग्रुप्स बनेंगे। हर एक ग्रुप में एक एक टीम होगी, पॉट वन की एक टीम होगी, पॉट टू की एक टीम होगी, पॉट थ्री की और एक टीम होगी पॉट फोर की। तो इस तरीके के ग्रुप्स मिलेंगे। तो हम कोशिश करेंगे यार कि वो जब यहाँ पे ड्रॉ निकाले जाएँ तो मैं लाइव आऊँ और सब लोग को बताऊँ। अगर लाइव नहीं आ पाऊँगा तो ज़रूर एक वीडियो लेके आऊँगा जहाँ पे मैं आपको बताऊँगा कि कौन से ग्रुप में इंडिया को रखा गया है। और एक और अच्छी खबर है जो कि सबसे अच्छी खबर है कि इस टूर्नामेंट के जो मैचेस होंगे, यानी कि क्वालिफायर्स के जो मैचेस होंगे, इंडिया के ग्रुप के मैचेस होंगे, इंडिया जिस भी ग्रुप में जाएगी उसके जितने भी मैचेस होंगे उसको इंडिया में host किया जाएगा Kolkata के युवा भारती स्टेडियम यानी कि सॉल्ट लेक स्टेडियम में इन मैचेस को host किया जाएगा और जून में मैचेस होंगे तो हम उम्मीद करते हैं कि कोविड का सिचुएशन कुछ वैसा नहीं रहेगा और फुल पैक स्टेडियम के साथ Indian Football Team खेलती हुई दिखेगी। तो बहुत ही एक्साइटिंग कुछ दौर आने वाला है Indian Football में। तो जो लोग भी यार सब्सक्राइब नहीं किए हैं और हमसे नहीं जुड़े हैं वो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें SpoCombat को। ऐसे ही updates आते रहेंगे। और, और मैं आप लोग से पूछना चाहूँगा कि कौन से आईएसएल के वीडियोज़ आने चाहिए, किस वीडियोज़ पर टॉपिक बनाया, तो प्लीज़ सजेशन दें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें, थोड़ा इंगेजमेंट बढ़ाएं इस चैनल पे ताकि Indian Football के बारे में और भी जागरूकता फैल सके लोगों के बीच में। तो वीडियो करते हैं ख़त्म, मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में बहुत ही जल्द।